हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BSc 1st semester की बात करेंगे, केमिस्ट्री जो फंडामेंटल्स केमिस्ट्री या पेपर का नाम हो जाएगा। और इस वीडियो में सिर्फ MCQ क्वेश्चनों को देखेंगे जो ऑब्जेक्टिव टाइप बोलते हैं इसको। और हम इस आप लोग इसकी पीडीएफ को भी डाउनलोड कर पाएंगे। इसकी पीडीएफ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, पीडीएफ भी डाउनलोड कर पाएंगे। पीडीएफ का लिंक टेलीग्राम आप देखेंगे, टेलीग्राम को जैसे ज्वाइन हो जाओगे तो वहां सारे लिंक है। आप जो भी हो, फर्स्ट ईयर हो, सेकंड ईयर हो, थर्ड ईयर में हो, ठीक है, बीए, बीएससी, बीकॉम कुछ भी कर रहे हैं, सारे हमने वहां लिंक डाल रखे हैं। आप वहां से जाकर अपनी पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे, नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे बड़े आराम से, ठीक है। और वहीं MCQ की पीडीएफ भी हमने अपलोड कर रखी है, जाकर डाउनलोड कर लीजिए। जो MCQ जो नोट्स में आप डाला होगा, जब देखोगे bsc 1st year Chemistry notes, उसमें नोट्स में हमें जो आपको देखने को मिलेगा, ये जो पीडीएफ आपको देख रहे हैं ये भी आपको देखने को मिलेगी, और साथ ही साथ में आपको देखने को मिलेगा MCQ क्वेश्चन भी, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना है, कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ओके। ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना है इस वीडियो को, सभी लोगों को बेटा, ठीक है। समझ रहे हैं मेरी बात को? हाँ चलो। और देखो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम 2022 के लिए, जो आपका एग्जाम होने वाला है फर्स्ट सेमेस्टर वालों का, उनके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप सभी लोग इन क्वेश्चनों को थोड़ा थोड़ा करने का प्रयास करेंगे। फिलहाल मैं इन क्वेश्चनों के बारे में इस वीडियो में पार्ट वन, ये पार्ट वन है हमारा, ठीक है। पार्ट वन में बेटा हम देखेंगे क्या क्या रहने वाला है। ध्यान से देखो, पहला क्वेश्चन, सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे क्या रहने वाला है। यहां देखो सीआर आपको क्रोमियम बोलते हैं, ठीक है, क्रोमियम में क्रोमियम मतलब सीआर बोलते हैं। इसको परमाणु क्रमांक दे रखा है 24, तो हमारा सीआर का जो होता है, ठीक है, क्रोमियम का जो परमाणु क्रमांक होता है वो 24 होता है। इसका बाह्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, मतलब कि अंतिम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को बाह्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहते हैं, उसका आंसर क्या रहने वाला है देखेंगे बेटा सब लोग इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है। देखो एक बार प्रयास करो, लास्ट का 24 में क्या होगा। आप जब तक कि ऑफबाउ का नियम आपको याद नहीं होगा, इसका समा आपको बाह्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं निकाल पाओगे बेटा। आपको इलेक्ट्रॉन देखो बाह्य याद रखना, आपको ऑफबाउ का नियम याद होना बहुत जरूरी है, तभी आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को बना पाएंगे, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर होगा, डी वाला। तो देखो डी वाला जितने भी लोग इस क्वेश्चन को आंसर दे रहे हैं बिल्कुल राइट है, three D five four one बिल्कुल राइट होगा इसका क्वेश्चन आता है, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा, बिल्कुल सेम टू सेम। तो इन क्वेश्चनों को आपको रट लेना है, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। यहां देखो दूसरा क्वेश्चन दे रखा है, किसी अणु में किसी परमाणु का इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करने का गुण कहलाता है। ये दूसरा क्वेश्चन देखेंगे कि किसी अणु में किसी परमाणु को इलेक्ट्रॉन को, परमाणु का इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करने का जो गुण कहलाता है वो क्या कहलाता है। उस क्वेश्चन का आंसर सभी देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है, ऋण विद्युतता कहलाता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी बी दिया है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये क्वेश्चन बोल रहा है किसी उदासीन या फिर आयनिक गैसीय विलगित परमाणु के वाहतम कोश से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए आवश्यक ऊर्जा को क्या कहते हैं? बेटा इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे, क्या रहेगा? एक उदासीन या फिर आयनित जो गैसीय विलगित है उसके परमाणु के वाहतम कोश से एक इलेक्ट्रॉन निकालने की जो ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे हम क्या कहते हैं? चार ऑप्शन आपके सामने है, इन क्वेश्चन को एक आंसर सभी लोग आंसर देंगे, क्या रहने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा सभी लोग देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? तीसरे क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे बेटा क्या रहने वाला है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपके एग्जाम में 100% देखने को मिलेंगे, याद रखना 100%। चाहे आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, सेमेस्टर आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, यहां से बाहर कुछ नहीं जाने वाला, यूपी बिहार, ठीक है, हम्म, और यूके जितने भी छात्र हैं, बिल्कुल राइट होगा। अन्य क्या हो जाएगा? आयनन विभव हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जिसने भी दिया है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखो यहां कह रहा है विलगित और उदासीन गैसीय परमाणु की निम्नलिखित ऊर्जा उस परमाणु की निम्नलिखित ऊर्जा अवस्था में उनके संयोजक कोश में एक इलेक्ट्रॉन जोड़ने पर मुक्त ऊर्जा उस परमाणु की कहलाती है। क्या चीज कहलाती है उस परमाणु की, आपको यह बताना है। तो उस परमाणु की क्या कहलाती है, तो आप कहोगे वो कहलाती है इलेक्ट्रॉन बंधुता। ऑप्शन नंबर ए परम सत्य आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है गैसीय धनायनों, गैसीय धनायनों और गैसीय ऋणायनों की निश्चित संख्या के संकुलित होकर एक ग्राम मोल आयनिक क्रिस्टल बनाने में जो ऊर्जा कहलाती है, वो ऊर्जा जो मुक्त ऊर्जा होती है वो क्या कहलाती है, हमसे ये पूछा है। जब हम एक ग्राम मोल आयनिक क्रिस्टल बनने में जो ऊर्जा मुक्त होती है उस ऊर्जा को क्या कहते हैं, आप सभी लोग बताएंगे। इस क्वेश्चन का जालक ऊर्जा कहलाती है। सभी का आंसर राइट आया है बेटा, ऑप्शन नंबर बी परम सत्य आंसर होगा। सभी लोग ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करेंगे, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करेंगे। यहां कह रहा है देखो संयोजकता कोश में उपस्थित एस ऑर्बिटल में, सॉरी एस ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन युग्म के बंध बनने में भाग ना लेने की जो प्रवृत्ति को क्या कहते हैं, सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। संयोजकता कोश में उपस्थित एस ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन युग्म के बंध बनने में भाग ना लेने की प्रवृत्ति को क्या कहते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग बताएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बेटा बताओगे सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा। उसे कहते हैं अक्रिय युग्म प्रभाव। ऑप्शन नंबर अक्रिय, सक्रिय नहीं अक्रिय, ऑप्शन नंबर बी परम सत्य आंसर हुआ, अक्रिय युग्म प्रभाव बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसकी पीडीएफ को आप डाउनलोड कर पाएंगे बिल्कुल सिंपल तरीके से। टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाइए, टेलीग्राम पे मैथ, जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री सबकी हमने पीडीएफ बना के दे रखी है। उसी पीडीएफ में रिटर्न वाले जो हमने इंपोर्टेंट क्वेश्चन दिए उनके भी आंसर मिलेंगे और ये भी। साथ ही साथ मैं एक अभी हाल ही में अपलोड करने वाला हूं जिसमें केवल MCQ क्वेश्चनों की पीडीएफ देंगे, वो एक दो दिन में अपलोड हो जाएगी, ठीक है बेटा। इसको आप ध्यान से देखेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है फटाफट बताएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का आंसर, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है निम्नलिखित में कौन सा फ्लोराइड नहीं पाया जाता है? किसमें फ्लोराइड नहीं पाया जाता है ये आपको बताना है। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। साथ में क्वेश्चन का आप कहोगे एन, आप कहेंगे एन एफ फाइव में फ्लोराइड नहीं पाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है किसी भी परमाणु में, किसी भी परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉन के चारों क्वांटम संख्याएं संख्याएं समान नहीं हो सकती। यह बात सही है कि किसी भी परमाणु के, किसी भी परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉन की, किन्हीं दो इलेक्ट्रॉन की चारों क्वांटम संख्याएं समान नहीं हो सकती और इस नियम के अंतर्गत आता है। तो आपको बताना है ये किस नियम के अंतर्गत आता है, उस नियम का नाम आपको पता होना चाहिए। तो आप कहेंगे, आप देखो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, पॉली का नियम है, श्रोडिंगर समीकरण, श्रोडिंगर का नियम है, या फिर हुंड का नियम है, या फिर आ, कह सकते हैं हाइजेन हाइजेनबर्ग का निश्चित सिद्धांत का बाबू नियम है, उसके बारे में बोला गया, या हाइजेनबर्ग का नियम है। आपको ये बताना है। उसमें एक टाइप का और क्वेश्चन बन सकता है अथवा में कि किसी भी परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉन के चारों क्वांटम संख्या का मान समान नहीं हो सकता, ये नियम कहलाता है। ये कौन सा नियम कहलाता है? सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। ये कहलाता है बेटा पॉली का नियम। बहुत ही बढ़िया, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी वाला बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है क्रोमियम। देखो क्रोमियम में आयुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? तो आयुक्त जो इलेक्ट्रॉन होते हैं अनपेयर इलेक्ट्रॉन से बोलते हैं, उनकी संख्या कितनी होती है? तो आप सभी कहेंगे उनकी संख्या होती है छह। ऑप्शन नंबर डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहां कह रहा है लिथियम का, लिथियम का <clears throat> देखो लिथियम का रसायन मैग्नीशियम से अधिक, मैग्नीशियम से बहुत अधिक समान होता है, यद्यपि ये विभिन्न समूहों में रखे जाते हैं। तो ये विभिन्न समूह में रखे जाते हैं, उन समूहों को हम क्या कह सकते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। तो आप कहोगे option number D is right होगा। कह सकते हैं दोनों के जो आवेशों का अनुपात लगभग समान होता है, दोनों आवेशों का जो अनुपात होता है लगभग समान होता है। आवेशों के अनुपात में रख सकते हैं, आकार में नहीं रखेंगे, ना ही इलेक्ट्रॉन विन्यास में रखेंगे, ना ही प्रवृत्ति में, उसके आवेशों में लगभग समान होता है, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है चुंबकीय क्वांटम दर्शाता है। तो देखिए चुंबकीय जो क्वांटम दर्शाता है वो कौन दर्शाता है, आपको ये बताना है। ऑर्बिटल का आकार दर्शाता है, ऑर्बिटल की प्रवृत्ति, नाभिकीय स्थायित्व, या फिर कह सकते हैं अंतरिक्ष में ऑर्बिटल का विन्यास। इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल देंगे। अंतरिक्ष में इलेक्ट्रॉन कह सकते हैं ऑर्बिटल का विन्यास, ऑप्शन नंबर सी जिसने भी दिया परम सत्य आंसर होगा। यहां बोला गया डी ब्रोगली समीकरण लागू होता है, तो किस चीज पर डी ब्रोगली समीकरण लागू होता है? मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, एग्जाम 2022 जो आपका अभी इंप्रूवमेंट होने, सॉरी जो आपका मेन एग्जाम होने वाला है सेमेस्टर बाई, उसके लिए। यहां देखो देखेंगे डी ब्रोगली समीकरण के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट, इसको देखो बेटा फटाफट। यहां कह रहा है केवल इलेक्ट्रॉनों पर, केवल प्रोटॉनों पर, एक समस्त कणों या पिंडों पर जो गति से हो, या फिर सभी, या फिर केवल न्यूट्रॉनों पर। ये सभी क्वेश्चन इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, क्या रहने वाला है। डी ब्रोगली जो समीकरण लागू होती है वो किस पर होती है? तो आप कहोगे उन समस्त कणों पर होती है या पिंडों पर जो गति करते हैं। ऑप्शन नंबर जिसने भी सी दिया है परम सत्य आंसर होगा। सी वाले सभी राइट है बेटा। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे, क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा यहां देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है कि शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व कौन सा है? इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे, क्या रहने वाला है? इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए बेटा, क्या रहेगा? हम्म इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, क्या रहेगा, सभी लोग बताएंगे। यहां बोला गया है शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता वाले तत्व कौन सा है आपको बताना है, तो सभी का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। आप कहोगे ऑप्शन नंबर बेटा क्या हो जाएगा? सभी लोग बताओ बेटा, तेरहवें क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा बेटा, सी होगा, ठीक है, बीई हो जाएगा यहां, बीई। ऑप्शन नंबर जिसने भी सी दिया है परम सत्य आंसर है, सी वाले सभी राइट है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बोला गया है एक एग्रेस्टॉन के बराबर है, एक एग्रेस्टॉन के बराबर क्या होता है बताओ? एक एग्रेस्टॉन बराबर कितना होता है? दस की घात दस, दस की घात दस होता है माइनस के, दस की घात माइनस दस। ऑप्शन नंबर बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसा ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, रट लो इन क्वेश्चनों को, ठीक है। पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। टेलीग्राम, टेलीग्राम को ज्वाइन हो जाना, टेलीग्राम को ज्वाइन होने के बाद जैसे ही टेलीग्राम को खोलोगे सारे पीडीएफ के लिंक मिल जाएंगे वहां आपको। टेलीग्राम को जल्दी ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है बेटा टेलीग्राम का। उसके बाद में फेसबुक से देखो, फेसबुक पेज का भी लिंक है, फेसबुक पे ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। Paper Hacker आप सर्च करोगे फेसबुक पे तो भी आप उसे फॉलो कर लो, फॉलो कर लो बेटा पेज को, ठीक है। यहां देखो कह रहा है एच टू ओ टू में O2 की ऑक्सीजन संख्या कितनी होती है बताओ, ठीक है। इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना बेटा Paper Hacker के नाम से। इसको देखो एच टू ओ टू में O2 की जो ऑक्सीकरण संख्या होती है वो कितनी होती है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे, क्या रहेगा? बिल्कुल ठीक है बेटा, माइनस वन होती है। ऑप्शन नंबर बी परम सत्ता को माइनस बी हो, माइनस वन होता है, बी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कौन सा कार्बन समस्थानिक कार्बन डेटिंग में प्रयोग होता है? बताओ कौन सा समस्थानिक जो कार्बन होता है जो डेटिंग में प्रयोग होता है, ये आपको बताना है। बिल्कुल ठीक आना चाहिए बेटा। ऑप्शन नंबर देखो कार्बन पे चौदह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जिस पे भी है ऑप्शन नंबर डी दिया है, परम सत्य आंसर है। शुष्क बर्फ कौन सा है? बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है बेटा, शुष्क बर्फ कौन सा है? शुष्क बर्फ कौन सा है सभी लोग बताएंगे।
शुष्क बर्फ कौन सा है? सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। CO2, बहुत ही बढ़िया बेटा, CO2 क्या होता है? शुष्क बर्फ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोला, और देखो कह रहा है, देखो ऑफबाउ सिद्धांत बताता है कि जो इलेक्ट्रॉन कक्ष में होते हैं। देखो ऑफबाउ सिद्धांत ये बताता है कि इलेक्ट्रॉन क्या है बेटा, कक्ष में है। ये क्या बढ़ते हुए क्रम में या फिर घटते हुए क्रम में, ये बताता है। आप मुझे बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा अठारहवें क्वेश्चन का। तो आपको के बढ़ती ऊर्जा के क्रम में, बढ़ती ऊर्जा के क्रम में होते हैं बेटा, ऑप्शन नंबर बी बढ़ते ऊर्जा के क्रम में होते हैं। ऑप्शन नंबर जिसने बी दिया है परम सत्य आंसर होगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर देखेंगे, मार्शल अम्ल क्या है। देखो मार्शल जो अम्ल होता है वो कौन सा है, मार्शल अम्ल की बात की जा रही है। मार्शल अम्ल कौन सा होता है सभी लोग बताएंगे। मार्शल अम्ल कौन सा होता है सभी लोग बताएंगे इस क्वेश्चन का। मार्शल अम्ल तो आप हो गए H two S two O eight होता है बेटा। ऑप्शन नंबर जिसने भी सी दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि H जो माइनस आप चार्ज देख रहे हैं, नेगेटिव चार्ज, आयन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होगा बताओ। यदि जब माइनस चढ़ा हुआ है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होगा, तो आप कहोगे वो होगा one S two. Option number C वाले सभी राइट होंगे बेटा, ऑप्शन सी वाले सभी राइट होंगे, ठीक है, ऑप्शन सी वाले वन एस टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यूनिट नंबर टू में पहुंच जाते हैं हम। इसमें पार्ट वन की बात कर रहे थे, पार्ट वन में कुछ क्वेश्चनों को देखेंगे, पार्ट टू में देखेंगे, ठीक है। हाँ, पार्ट टू में भी क्वेश्चनों को देखेंगे, लेकिन पार्ट वन में ही हम क्वेश्चनों को हाफ केमिस्ट्री को खत्म करेंगे बेटा, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखो, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम में, यहां से क्वेश्चन बनेंगे और बाकी कुछ नहीं बनने वाला बाहर। देखो यहां कह रहा है नोडल तल में इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना क्या है। नोडल तल में इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना, सभी लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेंगे, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम को ज्वाइन हो जाइए, टेलीग्राम में सारे लिंक दे रखे हैं, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर पाएंगे। थ्योरी और ऑब्जेक्टिव दोनों एक साथ हमने दिए हैं अभी, और बाकी MCQ की पीडीएफ अलग से बना के दे देंगे। इस क्वेश्चन को देखो, देखो नोडल तल में इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना क्या है, सभी लोग बताएंगे। हाँ, इस क्वेश्चन का सभी लोग आंसर देंगे, क्या रहेगा बेटा। पहले का क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है सभी का, आपको के जीरो परसेंट होती है, ऑप्शन नंबर ए वाले सभी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रोमियम, देखो बोलते हैं सीआर जिसे क्रोमियम बोलते हैं, में आयुक्त इलेक्ट्रॉन होंगे। देखो आयुक्त मतलब अनपेयर, अनपेयर इलेक्ट्रॉन कौन से होते हैं, कितने होते हैं क्रोमियम में, आपको बताना है। अनपेयर इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है क्रोमियम में, तो सभी आंसर देंगे छह होता है। ऊपर भी मैं इस क्वेश्चन को बता चुका हूं, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है अमोनिया अणु की आकृति कैसी होती है, सेफ ऑफ अमोनिया बताना है। अमोनिया की आकृति कैसी होती है, सेफ कैसे होते हैं आपको बताना है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, देखो बेटा चेक करो एक बार, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा सभी लोग बताएंगे। पैरामीडल होता है, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां आ चुका है, निम्न में से किसका आयन, देखो आयनन विभव सर्वाधिक होता है, इसमें आपको बताना है सी का, एन का, बी का, फिर ओ का। आयनन विभव सबसे अधिक किसका होता है ये बताओ, आयनन विभव सबसे अधिक किसका होता है सभी लोग बताएंगे। आयनन विभव सबसे अधिक किसका होता है, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, आयनन विभव सबसे अधिक किसका होता है।
हम्म आनयन विभव सबसे अधिक किसका होता है, सभी लोग बताएंगे। बिल्कुल ठीक बेटा, इस क्वेश्चन का आप सभी लोग बताएंगे क्या रहने वाला है। सही है बेटा इस क्वेश्चन का आंसर, हाँ इस क्वेश्चन का आपने सही दिया। इस क्वेश्चन का आंसर देखो बेटा, अब आंसर क्या रहने वाला है देखो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? किसी ने दिया बेटा आनयन विभव सर्वाधिक किसका होगा, तो आप कहोगे एन का होगा, ऑप्शन नंबर बी वाले सभी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है देखो, अक्रिय गैस की, अक्रिय गैस की जो विभिन्न कह सकते हैं विद्युत ऋणात्मकता होती है, अक्रिय गैस की जो विद्युत ऋणात्मकता होती है वो कितनी होती है बताइए। इलेक्ट्रोनेगेटिव बोलते हैं इसको, ये कितनी होती है, उच्च होती है, निम्न होती है, आप कहोगे उच्च होती है अक्रिय गैसों की। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी किसकी उच्च होती है आपको बताना है, उच्च होती है, हाई होती है, ठीक है, अक्रिय गैसों की। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेक्ट्रॉन क्या है, इलेक्ट्रॉन क्या है, व्हाट इज इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन है क्या बताओ। और देखो तरंग है, कण है, या फिर ये सभी है, आपको बताना है, या फिर ये दोनों, बताओ। देखो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो कौन होते, इलेक्ट्रॉन क्या है आपको पूछा गया है, तो आप कहोगे जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो कण भी होते हैं, तरंग भी होते हैं, ये दोनों ऑप्शन नंबर जिसने भी किया है ऑप्शन नंबर डी परम सत्ता हुआ है, सभी होते हैं बेटा, ठीक है, कण भी और तरंग भी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन क्या है बेटा, हाइड्रोजन गैस है, धातु है, दोनों है, बताओ हाइड्रोजन क्या है। तो सभी को पता है हाइड्रोजन एक गैस है बेटा, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वाधिक ऋण विद्युतीय तत्व है, सबसे अधिक सर्वाधिक ऋण विद्युतीय तत्व कौन सा है, सर्वाधिक ऋण विद्युतीय तत्व कौन सा है, फ्लोरीन, बहुत ही बढ़िया बेटा, फ्लोरीन है, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा तत्व क्रियाशील है, निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा तत्व क्रियाशील है, आपसे बताना है। सभी लोग कमेंट करके फटाफट आंसर दो। एस ब्लॉक, बहुत ही बढ़िया बेटा, एस ब्लॉक के एलिमेंट, बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फ्लू, देखो यहां कह रहा है फ्लू फ्लोरीन का, फ्लोरीन एक प्रबल ऑक्सीकारक है, किस, क्योंकि देखो वो जो फ्लोरीन है वो प्रबल मतलब कि स्ट्रॉन्ग ऑक्सीकारक है, वो क्यों है, इसका कारण क्या है, इसमें दे रखे हैं, ऑप्शन भी दे रखे हैं। पहला ऑप्शन है इसके अनेक समस्थानिक है, दूसरा ऑप्शन दे रखा है ये बहुत छोटा और इसके संयोजक कोष में सात इलेक्ट्रॉन है। और सी ऑप्शन दे रखा है ये हैलोजन कह सकते हैं हैलोजन श्रेणी के प्रथम तत्व है, या फिर ये इसकी संयोजकता एक है। आप कहेंगे option number B is right रहेगा। ऑप्शन नंबर बी वाले जितने भी बिल्कुल राइट है, ये बहुत छोटा है और इसका संयोजकता कोष में आठ इलेक्ट्रॉन है, सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये बोला गया है F C L B R और आई इलेक्ट, देखो कि इलेक्ट्रॉन बंधुता का बढ़ता हुआ क्रम क्या होगा। इलेक्ट्रॉन बंधुता का बढ़ता हुआ क्रम मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो आप कहोगे सबसे बड़ा होगा क्लोरीन, उसके बाद एफ, उसके बाद बी आर, फिर आई, सबसे छोटा आई होता है। बढ़ता हुआ क्रम बेटा इसका ऑप्शन नंबर क्या है, आई से आई से बढ़ेंगे बी के ओर, बी आर की, फिर एफ, फिर सी ए सी एल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहां कह रहा है एक्स ई एफ फोर एक हाइड्रोजीकरण होता है, हाइड्रोजीकरण होता है, आपको बताना है का हाइड्रोजीकरण होता है। आप पूछा है H sorry X E F four का जो हाइड्रीकरण होता है वो कैसा होता है बताओ, मतलब कि संक्रमण कौन सा है, ये कौन सा संकरण है ये बताना है। हाइब्रिडाइजेशन जिसे बोलते हैं, हाइब्रिडीकरण का मतलब होता है हाइब्रिडाइजेशन, मतलब कि ये संकरण कौन सा है, संकरण बताओ संकरण कौन सा है, एसपी संकरण, एसपी टू संकरण, एसपी थ्री संकरण कौन सा है। तो आप सभी का आएगा एसपी थ्री डी टू संकरण है। और ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी वाले जितने भी हैं बिल्कुल राइट है बेटा, ऑप्शन नंबर सी वालों का आंसर सभी का राइट आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित कह रहा है निम्न में कौन अंतरा हैलोजन यौगिक है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। अंतरा हैलोजन यौगिक कौन सा है, मोस्ट इंपोर्टेंट देखेंगे निम्न में से कौन अंतरा हैलोजन यौगिक है, सभी लोग बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सी का हो जाएगा बेटा C I F three, C I F three, C I F three. Option number जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन को देखो बेटा, ये कह रहा है मुख्य क्वांटम संख्या क्या प्रकट करती है, मुख्य क्वांटम संख्या क्या प्रकट करती है, सभी लोग बताएंगे। हाँ, मुख्य क्वांटम संख्या क्या प्रदर्शित करती है, सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। चौदह का ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। किसी, देखो कह रहा है किसी दी हुई कक्षा के ऊर्जा स्तर और नाभिक से उस कक्षा की दूरी प्रकट होती है। ऑप्शन नंबर ए वाले सभी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा लुईस एसिड है बेटा, कौन सा लुईस एसिड है, सभी लोग बताएंगे लुईस एसिड कौन सा है। हाँ, सभी का आंसर आना चाहिए Z N C L two. Z N C L two क्या है बेटा, ये लुईस एसिड है। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस बंध का ध्रुवीय गुण अधिक होता है, किस बंध का ध्रुवीय गुण या किस कौन से बॉन्ड का जो ध्रुवीय गुण होता है वो अधिक होता है। ऑप्शन दे रखे हैं चार, आप कहोगे बिल्कुल ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी वाला option, C single bond F बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारी जल कौन सा, भारी जल का सूत्र बताएंगे बेटा, हैवी वाटर का सूत्र बताएंगे D two O, D two O बिल्कुल राइट आ रहा है बेटा, सी सभी का राइट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहां बोला गया है डायमंड में किस प्रकार का बंध होता है, डायमंड में किस प्रकार का बॉन्ड होता है आपसे पूछा गया है। डायमंड आप देख रहे हैं हीरा जिसे बोलते हैं, उसमें बंध किस प्रकार का होता है, आयनिक होता है, संयोजक बंध होता है, धात्विक बंध होता है, बताइए। तो सभी का आंसर आना चाहिए सह संयोजक बॉन्ड होता है, सह संयोजक बॉन्ड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एस सिंगल बॉन्ड एस में बंध नहीं है, कौन सा बॉन्ड नहीं है? तो आप सभी का आंसर आएगा option number D, S seven S seven O seven minus minus हो जाएगा option number D. New next question को चलते हैं। इस क्वेश्चन को देखो, न्यू देखो बोला गया है न्यूक्लियॉन में होता है, न्यूक्लियॉन में क्या होता है बेटा? न्यूक्लियॉन मतलब न्यूक्लियॉन में क्या होता है, न्यूक्लियॉन में क्या होता है मतलब कि हाँ केंद्रक, केंद्रक में क्या होता है बताओ? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन सभी है बेटा। केंद्रक में क्या होता है, एक अणु है, इसके अंदर न्यूक्लियस होता है, इसमें क्या क्या होते हैं देखो, इसमें तो इलेक्ट्रॉन होंगे बाहर वाले कक्ष में, अंदर वाले में दो चीज होते हैं, क्या क्या, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ऑप्शन नंबर जिसने बी दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा आचुंबकीय है? आचुंबकीय कौन सा है देखो, इसमें आचुंबकीय कौन सा है, पैरामैग्नेटिक कौन सा है आपको बताना है। इसमें अनुचुंबकीय कौन सा है सभी लोग बताएंगे किसमें क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल एन ओ और ओ टू, मतलब एनओ और ओ टू आचुंबकीय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यह बोला गया है, देखो इस क्वेश्चन का आंसर बताना है, हाइपोफॉस्फोरस अम्ल एक अणु है, हाइपोफॉस्फोरस अम्ल एक अणु है, किस प्रकार का अणुसूत्र है, मतलब सॉरी अणुसूत्र पूछा गया है, इसका फार्मूला कौन सा होगा? हाइपोसल्फोरस का अम्ल जो है उसका आपसे फार्मूला पूछा है, क्या होगा, मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होगा इसका बताइए, हाइपोसल्फोरस अम्ल का। तो आप कहेंगे H three P O two, H three P O two, H three P O two, option number जिसने ए दिया है परम सत्य आंसर है, ए वाले सभी राइट होंगे। देखो तीसरी यूनिट में हम आ गए, तीसरी यूनिट में बेटा आ गए हम लोग। तीसरी यूनिट में कुछ क्वेश्चन है जो मोस्ट इंपोर्टेंट है, उनको निपटाने के बाद में वीडियो को एंड करेंगे और उसको बाकी के जो क्वेश्चन बचेंगे वो पार्ट टू में हम डालेंगे, ठीक है, पार्ट टू में हम डालेंगे। इसको देखेंगे बेटा, इसमें देखो क्वेश्चन आ गया, देखो उसके बाद में चौथी, पांचवी, छठी यूनिट को डालेंगे, सातवीं, आठवीं उसके बाद में डाल देंगे बेटा, ठीक है, समझ रहे हो ना, तीन तीन यूनिट में डिवाइड कर देंगे हम लोग। इस क्वेश्चन को देखो, यहां कह रहा है फोटोग्राफी में प्रयुक्त जो सिल्वर लक्षण होता है वो कौन सा होता है बताओ।
हाँ बिल्कुल सही है। फोटोग्राफी में जो प्रयुक्त सिल्वर जो लवण होता है वो कौन सा होता है? लवण बोला गया है, सिल्वर लवण कौन सा होता है फोटोग्राफी में प्रयुक्त? तो AgBr हो जाएगा, AgBr ऑप्शन नंबर जिसने दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला निम्न में से कौन अधिकतम बंध या फिर बॉन्ड कोण रखता है? सबसे अधिक बॉन्ड कोण कौन रखता है? अब देख लीजिए यहां बी, देखो VF3 दे रखा है, उसके बाद में BeCl2 दे रखा है, H2O NH3। आप इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे तो आप कहेंगे BeCl2 सबसे अधिक बॉन्ड रखता है, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अज्ञात यौगिक होगा, अज्ञात यौगिक कौन सा है बताओ? तो अज्ञात जो यौगिक है वो है बेटा, आप सभी का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, जिसे कहते हैं एन NCl5, अज्ञात यौगिक होते हैं, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व का बाहरी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। सभी लोग इसको बताएंगे सबसे आर्थिक, देखो सबसे आर्थिक विद्युत ऋणात्मक तत्व का बाहरी इलेक्ट्रॉन विन्यास होता है, तो आप कहेंगे NS2, NS2 और NP, NP5, NP5, option number C की ओर जाएंगे। जिसने भी सी दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है किसी परमाणु की विद्युत ऋणकता उसके निम्नलिखित अणु को निर्धारित करती है। आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, किसी परमाणु की विद्युत ऋणकता उसके निम्नलिखित अणु को निर्धारित करती है, इलेक्ट्रॉनिक प्रत्यक्षण को, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन आकर्षक को, या फिर दोनों अणुओं में से इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का साझा को, या प्रोटॉन के सहयोग को। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे, सभी का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल ठीक है, जिसे कहते हैं दूसरे, देखो दूसरे परमाणु से इलेक्ट्रॉन का साझा को प्रदर्शित करती है विद्युत इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, जिसे हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी बोलते हैं जिसको, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन को बोला गया है L बराबर दो व्यक्त करता है, L बराबर दो व्यक्त किसको करता है? S ऑर्बिटल को, P ऑर्बिटल को, D ऑर्बिटल को, या फिर F ऑर्बिटल को? तब सभी कहेंगे ये D ऑर्बिटल को प्रदर्शित करता है। ऑप्शन नंबर क्या है, सी की ओर जाएंगे। कौन सा यौगिक अधिक सहयोग सही, सहयोग सॉरी संयोजक है? सबसे अधिक, देखो कह रहा है कौन सा यौगिक अधिक संयोजक है, कौन सा यौगिक सबसे अधिक संयोजक हमसे पूछा गया है, तो LiCl हो जाएगा, NaCl, KCl या फिर SCCl, बताओ। तो सभी का आंसर आएगा LiCl, ऑप्शन नंबर जिसने ए दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अनिश्चितता का सिद्धांत प्रतिपादन किया गया। देखो अनिश्चितता का जो सिद्धांत दिया था वो किसने दिया था? हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता, तो हाइजेनबर्ग द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर जिसने भी बी दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है हाइड्रोनियम आयन जिसे कहते हैं H3O की प्लस की ज्यामिति होती है, कितनी होती है? सभी लोग बताएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा सभी लोग बताओ बेटा।
उसके बाद में यहाँ क्लियर हो जाता है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा इसमें बताओ, नौवें क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? किसी ने दिया अभी तक नहीं? त्रिकोणीय पैरामिंडी हो जाएगा, त्रिकोणीय पैरामिंडी ऑप्शन नंबर जिसने दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो इस क्वेश्चन को देखो, हीरे में धातु का विन्यास किस प्रकार का है? देखो हीरे में तो हीरे में सॉरी हीरे में कार्बन का विन्यास किस प्रकार का है? सभी लोग बताएंगे हीरे में जो कार्बन का विन्यास होता है वो किस प्रकार का होता है, बताओ हीरे में कार्बन का विन्यास किस प्रकार का होता है? चतुर्फलकीय होता है। बहुत ही बढ़िया बेटा, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है संयोग कोश इलेक्ट्रॉन युग्म प्रति प्रतिकर्षित सिद्धांत का जो अनुसार है वो किस अनुसार से होगा, आपको ये बताना है। इस क्वेश्चन का आपको सिद्धांत के अनुसार बताना है, ये कौन से सिद्धांत के अनुसार है, तो आप सभी का आंसर आएगा option number B, IP minus IB बड़ा होगा आईपी माइनस बीपी से, फिर बीपी सबसे छोटा हो जाएगा माइनस बी, ठीक है, माइनस बीपी से। तो आप देख रहे हैं इस प्रकार से याद रखना, ये वाला एलपी माइनस एलबी, ठीक है, एलपी माइनस एलपी बड़ा है सबसे, और एलपी माइनस बीपी से, उसके बाद में एलपी माइनस बीपी बड़ा है किससे, तो बीपी माइनस बीपी माइनस बीपी से। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो किसी ठोस के विलायक में घुले होते हैं या घुलते हैं, आपको बताना है घुलने हो, घुलने हेतु होते हैं या फिर घुले होते हैं, बताओ क्या क्या हम घोल सकते हैं उसको, ये आपको बताना है। किसी ठोस के विलायक में घुलने हेतु होते हैं, क्या होता है आपको बताना है। बारहवें क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे, विलायक ऊर्जा, विलायक ऊर्जा क्या होगा बेटा, विलायक ऊर्जा और जालक ऊर्जा। विलायक ऊर्जा बड़ी होगी किससे, जालक ऊर्जा से। ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर क्या, बलम जल्दी घुल जाएगी, ठीक है, जालक ऊर्जा बाद में घुलेगी और जो कह सकते हैं, और विलायक ऊर्जा पहले घुल जाएगी, इस प्रकार से कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यहां देखो क्या है, इस क्वेश्चन को देखेंगे, निम्नलिखित किस यौगिक में हाइड्रोजन बॉन्ड होगा? हाइड्रोजन बॉन्ड किसमें होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड किसमें होगा सभी लोग बताएंगे। निम्नलिखित यौगिक तो दे रखे हैं, पीबी पी एच थ्री दे रखा है, बी एफ दे रखा है, एच टू एस दे रखा है, एस आई एच फोर दे रखा है। इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड कौन सा होगा? हाइड्रोजन बॉन्ड की बात की गई है, तो सभी का ऑप्शन नंबर आ जाएगा वीएफ। क्या आ जाएगा बेटा, वीएफ। ऑप्शन नंबर बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति में प्रकृति के आ, की पुष्टि करता है, ये आपको बताना है। इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की पुष्टि कौन करता है या करते थे, पुष्टिकर्ता कौन थे, पुष्टि करते थे, पुष्टिकर्ता मतलब खोज किसने की थी, ऐसे कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज किसने की थी, पुष्टिकर्ता कह सकते हैं, ठीक है, पुष्टि किसने की थी। हम्म तो सभी का आंसर आएगा बेटा वो थे जर्मन, जर्मन ने की थी, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे, ठीक है। इलेक्ट्रॉन की तरंग की जो प्रकृति का जो पुष्टि करता थे या खोज की थी तो जर्मन ने की थी। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। देखो यदि n बराबर तीन है, L बराबर एक है, तो m बराबर जीरो है, तो क्वांटम संख्या वाले इलेक्ट्रॉन की कक्ष चिन्ह कौन सा होगा? आपको बताओ वो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के लिए जो कक्षक चिन्ह होगा, ऑर्बिटल चिन्ह होगा, वो कौन सा होगा? सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर दो। देखो ए ऑप्शन दे रखा है थ्री एस, बी ऑप्शन दे रखा है थ्री पी, थ्री डी और फोर एस, तो सभी का आंसर आएगा थ्री पी। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। ये थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करिए। Thank you for watching this video. और हमारे नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे, नोट्स का लिंक टेलीग्राम में दे रखा है, टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दे रखा है। Thank you for watching this video. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं पार्ट टू में। पार्ट टू का वीडियो का हम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, MCQ क्वेश्चनों के लिए आप वहां से जाकर डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है, मतलब कि वीडियो को देख पाएंगे। फोर और फाइव और सिक्स को हम एक साथ देखेंगे और सेवन और एट को जो ये यूनिट है उसके हिसाब से अलग देखेंगे। वो तीन भागों में डिवाइड करेंगे। तो पार्ट वन हमारा हो चुका है, पार्ट टू हमारा नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.